नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त है राजेंद्र SANODIYA। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नोबेल पुरस्कार से संबंधित स्टैटिक जीके का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिससे आगे आने वाले सभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक है, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? तो याद रखना, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में की गई थी। कब की गई थी? 1901 में दोस्तों नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। याद रखना दोस्तों, जो नोबेल पुरस्कार है ये स्वीडिश वैज्ञानिक हुए अल्फ्रेड नोबेल, उनकी याद में दिया जाता है। किनकी याद में दिया जाता है? स्वीडिश वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। अल्फ्रेड नोबेल कौन थे? अल्फ्रेड नोबेल दोस्तों याद रखना, जिन्होंने अठारह सौ सड़सठ में डायनामाइट की खोज की थी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि डायनामाइट की खोज कब और किसने की है, तो याद रखना डायनामाइट की खोज अठारह सौ सड़सठ में अल्फ्रेड नोबेल ने की थी। जब अठारह सौ छियानवे में क्या हुआ दोस्तों, अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु हो जाती है ना, तो उनकी वसीयत, वसीयत जो रहती है उसको वहाँ के स्वीडन के जो लोग रहते हैं वो पढ़ते हैं, तो उसमें लिखा रहता है कि जो मेरी संपत्ति है और उससे जितना भी वार्षिक आय मिलेगी वो सब आय क्या की जाएगी, पुरस्कार के रूप में, नोबेल पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। ठीक है, तो याद रखना दोस्तों, क्या हुआ है, अठारह सौ छियानवे में अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु हो जाती है, लेकिन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ एक में होती है, क्योंकि उनके मरने के बाद दोस्तों जब उनकी वसीयत को पढ़ा जाता है उसके बाद ये पुरस्कार दिए जाते हैं। ठीक है, और नोबेल पुरस्कार के जो विजेता होते हैं दोस्तों, उनकी घोषणा हमेशा किस महीने में की जाती है? अक्टूबर के महीने में की जाती है। और पुरस्कार का वितरण कब किया जाता है? तो दस दिसंबर को दोस्तों याद रखना, दस दिसंबर जो है अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि है, इसलिए दस दिसंबर को दोस्तों नोबेल पुरस्कार वितरण किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्र में दिया जाता है? तो याद रखना दोस्तों, नोबेल पुरस्कार टोटल वर्तमान समय में छह क्षेत्रों में दिया जाता है। अब मैंने वर्तमान क्यों बोला? क्योंकि दोस्तों जब नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी ना उन्नीस सौ एक में, तब ये पांच क्षेत्रों में दिया जाता था, लेकिन बाद में अर्थशास्त्र में भी नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा, इसलिए वर्तमान में छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कौन से क्षेत्र में दिया जाता है और कौन से क्षेत्र में नहीं दिया जाता है, इसलिए आपको ये सारे छह क्षेत्र याद होना चाहिए। तो नोबेल पुरस्कार प्रारंभ में जब उन्नीस सौ एक में जब नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी तो पांच क्षेत्र है, कौन कौन से? भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, शांति और साहित्य, इनमें दिया जाता था, लेकिन वर्तमान में छह क्षेत्र में दिया जाता है। क्यों? क्योंकि अर्थशास्त्र में दोस्तों याद रखना उन्नीस सौ अड़सठ से नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हो गई थी और पहली बार अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। तो ये, ये सारे छह क्षेत्र जो हैं सारे आपको पता होना चाहिए। यहाँ से ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो याद रखना दोस्तों, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर थे। ठीक है, कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर ऐसे व्यक्ति थे दोस्तों, ऐसे पहले भारतीय व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति रविंद्रनाथ टैगोर, इन्हें उन्नीस सौ तेरह में साहित्य के क्षेत्र में दोस्तों याद रखना, इनका एक काव्य संग्रह है गीतांजलि, इसके लिए दोस्तों साहित्य में क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, वहीं नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला की बात करें तो मदर टेरेसा को मिला था नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ उन्यासी में। कौन से क्षेत्र में मिला था? शांति के क्षेत्र में मिला था, शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था समाज सेवा संबंधी कार्यों के लिए।
नेक्स्ट है, विश्व में प्रथम बार नोबेल पुरस्कार किसको मिला? तो देखिए दोस्तों, नोबेल पुरस्कार तो पांच क्षेत्र में दिए जाते हैं, ठीक है, तो ये सभी क्षेत्र है, ठीक है, अर्थशास्त्र भी एक क्षेत्र है, इसलिए सभी जो छह क्षेत्र है सभी में जिसको जिसको पहली बार नोबेल पुरस्कार मिला है ये नाम मैंने यहाँ लिख दिया हूँ। तो साहित्य में प्रुंथोसली को, शांति के लिए जय हेनरी डुनांट एवं फ्रेडरिक पासी को, भौतिकी के लिए डब्ल्यू के रोएंटजेन, रसायन के लिए जे एच बेटहॉफ, चिकित्सा के लिए ए इवान बहरिग और अर्थशास्त्र के लिए रैगनर फ्रिश एवं जॉन टिनबर्गन, ठीक है। ये सारे नाम आपको क्या करना है, याद रखना है। मैं इसको इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किस वर्ष नियम बना दिया गया था कि मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाएगा? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में दोस्तों याद रखना ये नियम बना दिया गया कि अब कोई भी मरेगा भैया उसके बाद हम नोबेल पुरस्कार नहीं देंगे, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, केवल दो बार मृत व्यक्तियों को, जो मृत व्यक्ति हैं उनको केवल दो बार पुरस्कार दिया गया है। पहली बार किसको दिया गया है याद रखना है, एरी एक्सल कार्ल फल्डट को उन्नीस सौ इकतीस में, और दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र के जो महासचिव थे दोस्तों हैमरसोल्ड, डैग हैमरसोल्ड, उनको उन्नीस सौ इकसठ में मरने के बाद या मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार दिया गया था। लेकिन उन्नीस सौ चौहत्तर में नियम बना दिया गया कि अब मरने के बाद किसी को भी नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, International committee of red cross को शांति का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष नहीं दिया गया है? तो याद रखना दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में international committee of red cross को शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है। बाकी उन्नीस सौ सत्रह, चौवालीस और तिरसठ तीन बार इसे शांति का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। याद रखना international committee of red cross को शांति का नोबेल पुरस्कार तीन बार दिया गया है, सत्रह, चौवालीस और तिरसठ, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस और उन्नीस सौ तिरसठ, तीनों सन याद रखना, क्योंकि अब इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, अब सिंपल क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उनचालीस, सैंतालीस और अड़तालीस, ये पांच बार दोस्तों गांधी जी को क्या हुआ, शांति पुरस्कार के लिए नामित किया गया, नॉमिनेट किया गया, लेकिन इन्हें पुरस्कार नहीं मिला, ठीक है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति कौन थे या पुरुष कौन थे? तो लॉरेंस ब्रेक दोस्तों याद रखना सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति थे। याद रखना दोस्तों सर विलियम हेनरी ब्रेग, ठीक है, सर विलियम हेनरी ब्रेग ने अपने बेटे विलियम एल ब्रेग के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ अस्सी में प्राप्त किया। क्वेश्चन पूछा गया था एक बार कि किस पिता को पुत्र के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला है, ठीक है, तो याद रखना विलियम हेनरी ब्रेग के साथ विलियम एल ब्रेग को, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पुरुष कौन थे? तो लॉरेंस बेग, ये पच्चीस वर्ष में, और महिला की बात करें तो मलाला यूसुफजई जो पाकिस्तान की हैं सत्रह वर्ष में, ठीक है। मलाला यूसुफजई को दो हज़ार चौदह में दोस्तों जो भारत के कैलाश सत्यार्थी हैं उनके साथ शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। सबसे अधिक उम्र में आर्थर एस्किन को जो अमेरिका के रहने वाले हैं इन्हें नोबेल पुरस्कार जीता है, ठीक है। और दो हज़ार अठारह का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया है, किस वर्ष का? दो हज़ार अठारह का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया है और उनकी उम्र उस समय कितनी थी? छियानवे वर्ष थी, ठीक है। और द्वितीय विश्व युद्ध के समय दोस्तों याद रखना उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ बयालीस तक क्या हुआ है, नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किस बार दो बार किसे दो बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? तो याद रखना दोस्तों मैडम क्यूरी, फ्रेडरिक सेंगर और जॉन बार्डिन उपरोक्त सभी को दो बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, ठीक है, याद रखना। दो बार नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति के नाम यहाँ लिखे हुए हैं, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि किसे नहीं मिला है, ठीक। मैडम क्यूरी को उन्नीस सौ तीन में रेडियो सक्रियता भौतिकी और उन्नीस सौ में शुद्ध रेडियम रसायन के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है। लीनस पालिंग को उन्नीस सौ चौवन में हाइड्रो हाइड्रोबिडाइड कक्षीय सिद्धांत रसायन के लिए और उन्नीस सौ बासठ में नाभिकीय परीक्षण से संधि शांति के लिए। वहीं जॉन बार्डिन को उन्नीस सौ छप्पन में ट्रांजिस्टर भौतिकी के लिए और उन्नीस सौ बहत्तर में अतिचालकता सिद्धांत भौतिकी के लिए। फ्रेडरिक सेंगर को उन्नीस सौ उनसठ में इंसुलिन मॉलिक्यूल की संरचना रसायन के लिए और उन्नीस सौ अस्सी में वायरस न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंसिंग रसायन के लिए। ठीक है, ये पूरे नाम आपको याद करना है। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कैलाश सत्यार्थी को नोबेल शांति का नोबेल पुरस्कार कब मिला? 2014 में मिला था मलाला यूसुफजई के साथ। ठीक है, चलिए कैलाश सत्यार्थी दोस्तों याद रखना, शांति का नोबेल पुरस्कार ये मध्य प्रदेश के विदिशा के रहने वाले हैं। पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। अमर्त्य सेन को दोस्तों याद रखना उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला है। हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा का कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए। नेक्स्ट है बी एस नायपाल को दोस्तों याद रखना दो हज़ार एक में साहित्य का नोबेल पुरस्कार, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में चंद्रशेखर सीमा के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार और सी वी रमन को उन्नीस सौ तीस में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला है। नोबेल पुरस्कार की स्थापना दोस्तों स्वीडन देश ने की थी। एक बार में ज़्यादा से ज़्यादा तीन लोगों को एक क्षेत्र में पुरस्कार दिया जा सकता है। ठीक है, कितने क्षेत्र में? एक क्षेत्र में अधिकतम तीन लोगों को एक बार में पुरस्कार दिया जा सकता है। और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था और गणित का नोबेल पुरस्कार एबेल पुरस्कार को कहा जाता है। नेक्स्ट है, अंग्रेजी साहित्य के लिए प्रथम नोबेल पुरस्कार रुडयार्ड किपलिंग को उन्नीस सौ सात में मिला था। इसके लिए द जंगल बुक और पेंच नेशनल पार्क मध्य प्रदेश से प्रेरित होकर यह किताब लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित पहली और एकमात्र महिला कौन है? मैडम क्यूरी है। ठीक है, और नोबेल पुरस्कार सबसे पहले उन्नीस सौ एक में किसी को मिला था? हेनरी डुनांट और फ्रेडरिक पेस को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कौन देती है? Royal Swedish Academy of Sciences Sweden देती है। और शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नॉर्वे की संसद स्टॉटिंग द्वारा चुनी गई पांच सदस्यीय समिति देती है। वहीं दोस्तों अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले दो भारतीय व्यक्ति कौन कौन हैं? तो अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अंठानवे और अभिनीत बनर्जी दो हज़ार उन्नीस है। ठीक है, दोनों नाम याद है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दो अलग अलग क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित पहले व्यक्ति कौन थे? तो लीनस पॉलिंग थे, उन्नीस सौ चौवन रसायन, उन्नीस सौ बासठ शांति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? ये क्वेश्चन दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है इसका आंसर। ठीक है, चलिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।